तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो swallowed star के Next In novel के एपिसोड नंबर 474 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि वॉर ख़त्म हो चुकी है और यहाँ पे सभी यूनाइटेड अलायंस के फोर्स, फ्रीडम अलायंस के फोर्स रिट्रीट हो चुके होते हैं। ह्यूमंस ने बहुत बड़ी विक्ट्री हासिल कर ली होती है। लगभग 208 को यूनिवर्स मास्टर को उन्होंने यहाँ पकड़ लिया होता है। सब लोग यहाँ पे बात करने लगते हैं कि आखिरकार हमें यहाँ पे क्या करना चाहिए। वो वही सारी बातें करने लगते हैं कि आखिरकार हमें क्या करना चाहिए कि हमारे रेस और भी ज़्यादा पावरफुल हो सके। वो सब डिस्कशन करने लगते हैं ताकि लू फेंग के पास जो डुआंग डोंग की इनहेरिटेंस है उसका कैसे यूज़ किया जाए, वो सब प्लान बनाना शुरू कर देते हैं। वो सभी परेशान तो नहीं थे, लेकिन उनके एक्सपेक्टेशन के हिसाब से सही चीज़ें चल रही होती हैं। अब यहाँ पे हम दिखाया जाता है ईस्ट एम्पायर एंसेस्टर को, जिन्हें भी यहाँ पे न्यूज़ पता चल चुका होता है कि ह्यूमंस जीत चुके हैं, लेकिन वहाँ पे वो इन सारी चीज़ों के बारे में जान नहीं सोचते, क्योंकि वो जानते थे कि लू फेंग से उनसे इनहेरिटेंस कंडीशन एक्सचेंज कराना होगा। और यहाँ पे पहले तो उन्होंने भी सोचा था कि वो भी यहाँ पे उन सब की पावर को यूज़ करके क्रॉस करा दे, लेकिन यहाँ पे ये नहीं हो सकता था। अब यहाँ पे पर्पल मून होली लैंड को ही पता चलता है कि ऐसा ऐसा हुआ है, तो वो भी पूरी तरह से हैरान हो जाते कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। और जबकि उन्होंने उन सारे बंदों को वन बाई टेन उन सारे बंदे को वो सारी इनहेरिटेंस की पार्ट दी होती है अपनी तरफ से। जैसा कि हमने उस वक्त जाना कि उन सब के पास पहले से ही एक इनहेरिटेंस मौजूद थी जो कि लू फेंग से दस गुना डिटेल वर्जन में होती है, जो कि पर्पल मून एंचेस्टर ने ही दी होती है। अब यहाँ पे जी हुआ ट्रू गॉड कहता है कि एंचेस्टर यूनाइटेड फोर्स अलायंस हार चुके हैं, तो क्या आप लोग उसे सेकेंड हाफ ऑफ इनहेरिटेंस भी देने वाले हैं, जबकि वो हार मान चुके हैं, जबकि वो आपके काम को पूरा ना कर सके। तो यहाँ पे वो कहते हैं कि ऑफकोर्स हम उसे देने वाले हैं, हमने वादा किया है तो हम लोग ऐसा करेंगे ही नहीं, पर्पल मून ऐसा कभी नहीं करती है। तो ये कहते हुए वो जी हाँ टू मास्टर कहता है कि यहाँ पे एंचेस्टर तो बहुत ही काइंड है, वो तो बहुत ही ब्लेस्ड है। तो वो कहते हैं नहीं, बल्कि हम यहाँ पे फ्रीडम अलायंस को नहीं, बल्कि हम बग क्लैन, डेमंस, ऑटोमन्स और बाकी जितने भी यूनाइटेड फोर्स के अलायंस के बंदे हैं उन सबको वो सारी चीज़ें देंगे, मतलब कि वो इनहेरिटेंस देंगे ताकि वो अपने आप को पावरफुल बना सके। तो ये सुनकर वो पूरी तरह से हैरान हो चुके थे कि आखिर ये कैसा है। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं, पर्पल मून एंचेस्टर आने वाले समय में लू फेंग का सबसे बड़ा एनिमी होने वाला है। वो अब यहाँ पे लू फेंग को कम्प्लीटली क्रश करा देना चाहता है। यहाँ पे आप लोग समझ लो कि यूनिवर्स ओशियन एक अलग जगह है और यहाँ पे ओरिजिनल यूनिवर्स अलग जगह है। जो यूनिवर्स ओशियन के लोग होते हैं ना, वो कभी भी ओरिजिनल यूनिवर्स में आ नहीं सकते हैं, लेकिन जो ओरिजिनल यूनिवर्स के लोग होते हैं वो यूनिवर्स ओशियन के अंदर आ जा सकते हैं। यही सबसे बड़ा एडवांटेज होता है और यही उन सब के लिए एक बड़ा ही डिसएडवांटेज है कि पर्पल मून होली लैंड अगर यूनिवर्स ओरिजिनल में आ जाते हैं तो यहाँ पे वो सब ह्यूमैनिटी को ख़त्म कर देते हैं। लेकिन आखिर ये कैसा कर सकते हैं? अब उन्होंने यहाँ पे उन सबको मदद कर दी होती जितने भी अगर यहाँ पे नॉर्मल तरीके से वो सारे बग ऑटोमन ये सब करते तो बीस तीस यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर नहीं कर पाते हैं। लेकिन जबकि पर्पल मून एंसेस्टर्स ने उनकी मदद कर दी तो उनके हिसाब से अब हंड्रेड यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर आ सकते हैं। अगर कल्टीवेट किया जाए जहाँ पे बीस तीस ही आ सकते थे, वो लोग चाहते थे कि कैसे भी करके यहाँ पे ह्यूमैनिटी को क्रश कर दिया जाए। वो कहते हैं कि लू फेंग के हर एक चाल पे एक कड़ी नज़र रखो। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि सबके पास यहाँ पे वो सारी हाफ ऑफ इनहेरिटेंस भी आ चुकी होती है। वो सबके पास यहाँ पे वार तो ख़त्म हो चुकी थी, यूनाइटेड फोर्स तो यहाँ पे जीत नहीं सकी थी, ह्यूमंस भी यहाँ पे हार थोड़ी ना मानती थी, वार ख़त्म हो चुका होता है, ह्यूमंस के लिए बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है युवान बो वो मर चुके थे और यूनिमो स्टार्स, और जबकि आपको ये बहुत ही बड़ा इंतजार था तो चलो आज फिर ये आपके सब्र का फल मीठा होता है। यहाँ पे आप लोग को देखने वाला है युवान बो का मतलब युवान बो का रिवाइवल जो कि लू फेंग करने वाला है। अब टाइम बीत चुका है, बबाता भी एक अंडाइंग बन चुकी है। बबाता ने यूनिमो स्टार को क्विकली यहाँ पे रिपेयर कर दिया होता है, जैसा कि युवान बो यहाँ पे अर्थ पे गए हुए होते हैं। हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे एक बहुत बड़ा बंदा होता है जो कि यूनिमो स्टार की तरफ देखने लगता है। वहाँ पे वो कहता है कि यहाँ पे एडियट्स मेरी तरफ से आओ, ये लुओ स्टार है, यहाँ पे मैं वेट कर रहा हूँ, आओ अगर तुम यहाँ पे कुछ कर सकते हो या नहीं। अब वहाँ से कैंप से वॉइस आती है जो कहती है डोंट वरी मैन ये। अब यहाँ पे सिंगल हॉट जैन क्या हंसते हुए कहता है इडियट्स ये एक लुओ स्टार है, तुम सब कॉवर्ड्स हो, तुम सब डरपोक हो। अब यहाँ पे क्या हो रहा है हमें ये तो नहीं पता चल रहा होता है, लेकिन हमें दिखाया जाता है सडनली वहाँ पे लूफेंग आ जाता है और लूफेंग जुनमो प्लांट के पास आ चुका होता है। वो उसको एब्जॉर्ब करने लगता है, पूरी ध्यान से देखने लगता है और तभी लूफेंग देखता है और कहता है बबाता। यहाँ पे हमें बबाता को दिखाया जाता है जो कि यहाँ पे आ चुका होता है। बबाता टेलीपोर्ट होकर वहाँ पे आ चुकी होती है। अब यहाँ पे बबाता जैसे ही लूफेंग को देखती है वो कहती है मास्टर, तो लूफेंग कहता है तुम प्रीटी रिलैक्स लग रही हो, लगता है तुम बहुत ही प्रैक्टिस हार्ड कर रही हो, तुम तो आप टेलीपोर्ट भी कर सकती हो। तो बबाता कहती है कि यहाँ पे आपके सारे रिसोर्सेज की मदद से मैं यहाँ पे एक अंडाइंग बन चुकी है। अब पहले जब लूफेंग कमज़ोर था तो लूफेंग बबाता को मास्टर कहता था, लेकिन अब जब लूफेंग इतना पावरफुल हो चुका है तो आज बबाटा लूफेंग को मास्टर कह रही है और ऐसा हो भी क्यों ना हम। अब बबाता एक अंडाइंग बीइंग बन चुकी होती है, अंडाइंग बीइंग वो लूफेंग उसको ले तो नहीं जा सकता है। अब यहाँ पे लूफेंग कहता है चलो हमें यूनिमो स्टार के आउटर स्पेस में जाना चाहिए, जिसको सुनकर बबाता कंफ्यूज हो जाती है। तो लूफेंग कहता कि मैं, मैं ह्यूमान बो को रिजरेक्ट करने जा रहा हूँ। तो ये सुनकर वो पूरी तरह से खुश हो जाती है कि क्या अब देखा जाए बबाटा लूफेंग का तो क्लोज थी, लेकिन वो ज़्यादा क्लोज थी ह्यूमान बो की। वो शुरुआत से लेकर अंत तक ही वो यहाँ पे अपने मास्टर के साथ रही थी।
अब यहाँ पे वो बहुत ही खुश थी। अब यहाँ पे लूफेंग तो यहाँ पे रेडी हो गया था उनको रिवाइव करने के लिए। और यहाँ पे दिखाया जाता है कि वो लोग आउटर स्पेस में चले जाते हैं और आउटर स्पेस में हमें यूनिवर्स स्टार का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे लूफेंग कहता है कि बड़े ही ध्यान से देखना और वो अप करता है। और दिखाया जाता है कि लूफेंग के सामने का जो स्पेस होता है उसमें पीछे होने लगता है, स्पेस को वो रिवाइंड करने लगता है और यहाँ पे वो सीन बदलने लगता है। दिखाया जाता है कि पूरा का पूरा यूनिवर्स स्टार सीन पहले जैसा आ गया था। हमें याद है उस वक्त की यूनिवर्स स्टार का प्लानिट वो डिस्ट्रॉय हो गया था। लूफेंग ने उसको पूरी तरह से कंट्रोल करके फिर से एक्सेलरेट करके उस पॉइंट तक ले आता जहाँ पे वो डिस्ट्रॉय नहीं हुआ था और वो वहाँ पे ले आता और साथ ही साथ में वो यूनिवर्स स्टारशिप के स्टारशिप के ट्रायंगुलर स्टारशिप को भी ले आया होता है। इसको देखकर वो कहता है बबाता यही है ना वो शिप? तो बबाता भी कहती हाँ यही है। और वो अपने लैंग्वेज में कह रही होती कि हाँ ये वही है। अब लू फेंग भी पूरी तरह सरप्राइज हो चुका था क्योंकि बबाता आज तक ऐसी जितनी ज़्यादा खुश नहीं हुई होती है। अब दिखाया जाता है कि जैसे ही वो आता है लू फेंग उस पूरी जगह को फ्रीज कर देता है ताकि वो वहाँ के सोल्स को ले आ सके। और लू फेंग कहता है turn back the time. Lu Feng वहाँ के टाइम को चेंज करने लगता है और सरप्राइजिंग ये बाउंस बैक था। अब यहाँ पे लू फेंग इतनी पावर थी कि वहाँ पे देखा जाए तो एक ह्यूआनबो और नाइन सोल स्लेव्स को भी लू फेंग को जिंदा करना था। और कोई नॉर्मल यहाँ पे बंदा होता तो हो सकता था कि उसे पनिशमेंट मिल सके, लेकिन लू फेंग के लिए इतनी ज़्यादा नहीं थी। लू फेंग को तो इससे फ़र्क भी नहीं पड़ता। यहाँ तो लू फेंग अगर यूनिवर्स नाइट तक को रिवाइव करे तो यहाँ पे लू फेंग को झटका तक नहीं लगेगा। यहाँ पे ये तो बात है कुछ अंडाइंग्स की, तो लू फेंग को क्या ही फ़र्क पड़ता है। अब दिखाया जाता है कि वहाँ पे यूनिवर्स शिप आने लगता है, लू फेंग टाइम को पीछे करने लगता है और वो उन सबको वापस लाने लगता है। ऑफ कोर्स देखा जाए तो स्टारशिप एक नॉन लिविंग थिंग्स थी। लू फेंग ने बस उसको रेप्लिकेट करके डुप्लीकेट करके रख दिया होता है और दिखाया जाता है कि लू फेंग उस जगह के पूरे के पूरे टाइम को स्पेस को रिवाइंड कर देता है और वो उसके पूरे चीज़ को रिवाइंड कर देता है। और दिखाया जाता है कि दरवाज़ा खुलता है, एक हैंडसम बंदा बाहर निकलता है और वो बाहर निकलता है स्पेस में, उसके पीछे अनडाइंग फाइटर्स होते हैं, वो एक एक करके बाहर निकालते हैं। और यहाँ पे वो सभी एक्साइटेड भी होते हैं और नर्वस भी होते हैं। और दिखाया जाता है यहाँ पे वो बंदा जो कि लू फेंग के बगल में खड़ा था वो होती है बबाता, जिसको देखकर बाबा वो बंदा जो रिवाइव हुआ था जो युवान वो कहता बबाता, जिसकी कान बबाता भी कहती है बिग ब्रदर, और बहुत ही खुश होती है। उसको जाके वो उसको जाके वो हग कर लेती है और यहाँ पे वो रोने भी लगती है। अब युवान वो और नाइन स्लेव्स पूरी तरह से यहाँ डेज मतलब थोड़े से चक्कर खा रहे होते हैं, उनकी मेमोरीज तो उनके पास की होती है, लेकिन तभी वहाँ पे उनके मरने के बाद उनकी मेमोरी जितनी भी होती है उनके दिमाग में आ जाती है, उन्हें पता चल जाता है कि वो मर चुके थे लेकिन वो रिवाइव हो चुके हैं। और सभी हैरान हो चुके थे कि आखिर कैसे हो सकता है कि यूनिवर्स मास्टर ने यहाँ टाइम के रिवॉन्ड किया है। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है लू बबाता ने टेलीपोर्ट करके वहाँ तक गया होता है, जिसको देखकर वो सभी हैरान हो जाते हैं कि बबाता तुम तो टेलीपोर्ट कर रहे हो, मतलब तुम एक अनडाइंग हो। तो बबाता कहती है कि हाँ।
और वो कहते हैं कि ये सभी मैं master milky way horde leader Lu Feng की वजह से हुआ है। मैं एक अनडाइंग एम्परर बन चुकी हूँ और मैं आप टेलीपोर्ट भी कर सकती हूँ। तो ये सुनकर वो सभी हैरान हो चुके थे कि मिल्की वे हॉर्ड लीडर अब यहाँ पे उनको मेमोरी से पता चल गया होता है कि यहाँ पे मिल्की वे हॉर्ड लीडर कौन है। और यहाँ पे उन्हें तो ये पता था कि हॉर्ड लीडर का मतलब क्या होता है, क्योंकि उन्हें मिल्की वे जानते थे कि जहाँ पर वो मरे थे, यहाँ पे वो इन सब के बारे में जानने लगते हैं। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि हुआन वो पूछता है बबाता से कि आखिरकार हम लोग कितने लंबे अरसे से मरे हैं, ten million years, hundred million year. और वो पूछता है कि आखिरकार milky way horde leader Lu Feng कौन है। तो यहाँ पे बबाता उससे कहते हैं milky way horde leader top beings of human race है, वो भी यहाँ पे ओरिजिनल यूनिवर्स के सुप्रीम बीइंग्स में से एक है। ये हमारे मास्टर लू फेंग है जिन्होंने यहाँ पे इस टाइम को बैक करके आपको रिजरेक्ट किया है। और यहाँ पे वो सारी चीज़ें बताने लगती है मास्टर लू फेंग के बारे में। फिर वो लू फेंग को यहाँ पॉइंट करती कि वहाँ पे बताया जाता है कि हुआनबो और उसके स्लेव्स को तो पता भी नहीं था कि वहाँ पे कोई खड़ा है, जब तक कि बबाता ने वहाँ पॉइंट करके नहीं बताया। अब यहाँ पे सिल्वर खेप उसकी तरफ आने लगता है और हमें दिखाया जाता है लू फेंग को जो कहता है टीचर हुआनबो। और इसी के साथ हमें दिखाया जाता है कि वो सब पूरी तरह से हैरान हो चुके थे और यहाँ पे उन सबको कुछ समझ नहीं आया था। लेकिन लू फेंग इस्तेमाल करते हुए कहता है कि मैं जानता हूँ यूनिवर्स नंबर आपका टीचर युवान के, आप जब तक चाहें यहाँ पे आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हो वर्चुअल में, मैंने आपको अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट दे दी, आप मुझसे जब चाहे उस वक्त बात कर सकते हैं। और जबकि आप दोनों इतने लंबे अरसे बाद मिले हैं तो मैं आप दोनों को यहाँ पे छोड़ के जाता हूँ। जिसके बाद लू फेंग वहाँ से निकल जाता है। अब यहाँ पे युवानबो और उनके स्लेव सिर्फ वहाँ पे खड़े होकर लू फेंग को जाता ही देख पा रहे होते हैं। और बबाता कहती बिग ब्रदर मास्टर लू फेंग आपका बहुत ही ग्रेटफुल है, आप क्यों ना ही मर चुके हो, लेकिन आप भी उसके इंस्ट्रक्टर रहे हैं और आपकी वो इनहेरिटेंस से ही इतना पावरफुल बन चुके हैं, आपको नर्वस होने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। अब बबाता देख पा रहे थे कि वो यहाँ पे ह्यूवान वो लू फेंग के सामने बात भी नहीं कर पा रहे थे। तो यहाँ पे एक सिर्फ अनडाइंग फाइटर कहता है कि हम लोग ये समझ रहे, लेकिन फिर भी वो एक यूनिवर्स मास्टर बबाता यहाँ पे हमारे लिए ग्रैंड यूनिवर्स कंट्री मास्टर ही बहुत बड़े एंशिएंट और इनविंसिबल बीइंग है। और बात है यूनिवर्स मास्टर की तो हम लोग इतने भी औकात के नहीं है कि हम लोग उनसे मिल भी सकें, यहाँ पे उनकी एक नज़र ही हम सबको मार सकते हैं। तो यहाँ पे बबाता दिखाया जाता है जो कहती है कि यहाँ पे आपको ये सब करने की कोई चिंता नहीं है, यहाँ पे उसने आपकी फेवर ली है। तो यहाँ पे सब लोग हामी भरने लगते हैं और यहाँ पे ऐसे उन सब में बात करने लगते हैं। इसके बाद बबाता कहती है ओके मैं समझती हूँ कि आप क्या कह रहे हैं, यहाँ तक कि लू फेंग ने भी अपने पावर को सप्रेस किया हुआ है और मुझे वैसे ही ट्रीट करता है, लेकिन यहाँ मैं भी यहाँ पे लू फेंग के सामने नर्वस फील करती हूँ। मैं यहाँ पे लू फेंग को लू फेंग से नहीं बुला पाती हूँ, जबकि मैं पहले करती थी और अभी नहीं करती हूँ। तो युवान वो कहते हैं कि वो मैजेस्टी है, ऐसा ही एक सुप्रीम बीइंग से जिसे मैजेस्टी ही कहना चाहिए, क्योंकि उनकी अपनी के स्टेटस होती है, यहाँ पे कौन नहीं जीना चाहता है और यहाँ पे आके ऐसा कोई नहीं कर सकता। और वो कहता है कि मैंने कभी भी ऐसा एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मेरी इनहेरिटेंस ऐसे एक ग्रेट बीइंग को कल्टीवेट कर पाएगी। तो यहाँ पे बाबा उन सारी कहानियों को सुनाने लगती है जहाँ पे हमें इन कहानियों के बारे में नहीं जानना है।
जो कि आपको पहले से ही पता है, नहीं तो यहाँ पे और भी लंबा हो जाएगा। तो इस कहानी को आपको तो पहले ही पता है कि कैसे कैसे क्या हुआ था शुरुआत से। तो फिर हमें सीन चेंज कर मिल्की वे को दिखाया जाता है लू फेंग को, जहाँ पे वो अकेला स्पेस में चल रहा होता है। अब लू फेंग की स्टेटस इतनी ज़्यादा हो चुकी थी कि वो अपने आप को अकेला पा रहा होता है। उसकी वाइफ, उसके बच्चे, उसके पेरेंट्स, उनसे वो बहुत कम ही मिल पाता है। यहाँ पे उसके दोस्त जैसे कि रोंगजुन, यहाँ पे होंग और थंडर गॉड का भी अगर जिक्र होता है, अभी ही जिक्र होता है, वहाँ पे वो अपने सारे दोस्तों के बारे में याद करने लगता है। यहाँ पे वो कहता है कि यहाँ तक कि मैं अपने पावर को सप्रेस भी कर लूँ, लेकिन यूनिवर्स नाइट भी मेरे आंखों में नहीं देख पाते। लू फेंग यहाँ पे अकेला महसूस कर रहा था क्योंकि यहाँ पे हुआनबो और उनके स्लेव्स को रिजरेक्ट करने के बाद उसे यहाँ पे समझ में आया कि वहाँ पे वो अपने दोस्तों को भी रिजरेक्ट कर सकता है, लेकिन क्या किया जाए। यहाँ पे उसके जैसे हैमर स्क्वायर, यहाँ पे जो उसके फर्स्ट वॉरियर्स थे, यहाँ पे जितने भी बंदे थे जिनने गोल्डन हॉर्न बीस्ट को मारने में मदद की, उन सभी मारे जा चुके हैं और वो सबको रिजरेक्ट नहीं किया जा सकता है, क्योंकि असल में देखा जाए कि अगर उनके सोल को भी ट्रांसफ़र किया जाए तो वो भी मारे जाएंगे। अब मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ कि रिजरेक्शन के भी अपने अपने फ़ायदे होते हैं, अपने अपने नुकसान होते हैं। जैसा कि आपने जाना कि रिजरेक्ट करते समय आपको बैक स्लैश से आपको हर्ट भी किया जा सकता है, लेकिन यहाँ पे एक और नियम होता है कि यहाँ पे उन सबको रिवाइव तो किया जा सके, लेकिन वो सभी मारे जा चुके हैं क्योंकि वो स्टार ट्रैवलर लेवल के थे, उनकी ज़िंदगी सिर्फ एक हज़ार एक हज़ार ईयर्स की ही होती है। अगर उन सबको रिजरेक्ट भी किया जाए तो लू फेंग ऐसा नहीं कर सकता है, क्योंकि उस समय तक टाइम को पीछे कर पाना, उसके बॉडी को ये कर पाना, लू फेंग ऐसा नहीं था कि वो उन पनिशमेंट को सह पाए, क्योंकि यहाँ पे एक हज़ार साल बीत चुके होते हैं। अगर वो सब अनडाइंग होते तो लू फेंग उन सबको जरूर कर सकता था। Undying fighters passage of time को सह सकता है, लेकिन बात रहे स्टार लेवल ट्रैवलर की तो वो लोग ऐसा कभी भी नहीं कर सकते। लू फेंग बड़े रिजरेक्ट करके उनके सोल को उसमें ट्रांसफर करे, लेकिन जैसे ही आएगा वो उस पैसेज ऑफ टाइम को सह नहीं पाएंगे, वो वहीं पे मारे जाएंगे। और लू फेंग कहता है कि ऐसा नहीं हो सकता है। अब यहाँ पे फिर लू फेंग वहाँ से निकल चुका होता है, वो अपने घर जा चुका होता है, वहाँ पे अपनी पुरानी यादों में आ चुका होता है। और यहाँ पे वो कहता है कि यहाँ जब से मैंने ब्लेड टेक्निक और इनहेरिटेंस को पाया है, मैंने कोई भी ब्लेड टेक्निक्स को नहीं बनाया है और मेरे पास स्टार टावर में फिर भी उसकी थर्ड लेवल इनकार्विंग्स को यहाँ पे सीख पाया हूँ, वो भी और भी कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है। लू फेंग यहाँ पे कहता है कि मुझे इन सब चीज़ के बारे में यहाँ पे जानना होगा, इन सबको केयरफुली कॉम्प्रीहेंड करना होगा, क्योंकि वॉर के समय मैं तो ये सब नहीं कर पाया था, लेकिन अभी मेरे पास टाइम है। लू फेंग यहाँ पे स्टार टावर के अगले लेवल अपने ब्लेड टेक्निक्स इन सबको सीखने लगता है, उन सबको करने लगता है। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है तभी जहाँ पे उसके पास एंसेस्ट्रल गॉड्स का टोकन होता है, वो यहाँ पे आता है और क्या आता है, मुझे एंसेस्ट्रल गॉड में जाना पड़ेगा। अब यहाँ पे लू फेंग एंसेस्ट्रल गॉड की तरफ जाता है, वहाँ पे डिस्पियर हो जाता है। हमें सीन को एंसेस्ट्रल गॉड स्कूल का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे वो कहते हैं कि बहुत ही लंबा टाइम गुजर चुका है। तभी वो कहते हैं लू फेंग यहाँ पे आ जाओ, मुझे तुमसे कुछ जरूरी ही बात करनी है। अब जब भी जान लो एंसेस्ट्रल गॉड यहाँ पे उसे बुलाते हैं तो यहाँ पे जरूर कुछ ना कुछ बहुत ही जरूरी बात होती है।
अब यहाँ पे लूफेंग उसी तरफ़ निकल चुका होता है। एक ही झटके में वो रेसिडेंस में पहुँच जाता है। अब हमें रेसिडेंस का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे लूफेंग आकर बैठ जाता है और डबल फेस एंचेस्टर गॉड ये वही होते हैं जिसने लूफेंग को बचाया होता उस वक्त, जबकि वहाँ पे लूफेंग पे अटैक हुआ था एक यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर में। अब यहाँ पे उसको बैठाते हैं। अब यहाँ पे डबल फेस एंचेस्टर गॉड कहते हैं कि मैंने इन सारे फाइन और फ्रूट्स वाइन को यहाँ पे तुम्हारे लिए अरेंज किया है। मैं यहाँ पे फल फूल के बारे में मैं नहीं बात करूँगा, क्योंकि ये फल फूल के बारे में बहुत ही लंबी चौड़ी लिस्ट है, तो यहाँ पे मैं इन सबको स्किप करता हूँ, बस खाने के लिए ही तो है। यहाँ पे दिखाया जाता है लूफेंग को, जो कहते हैं कि आपने मुझे कुछ काम के लिए यहाँ पे समन किया होगा, तो चलिए मैं यहाँ पे डायरेक्ट बिजनेस पे आता हूँ। तो डबल फेस कहते हैं कि मुझे बस एक न्यूज़ मिली है जो कि मुझे will power of the primary universe origin की तरफ से मिली। तो लूफेंग ये सुनकर पूरी तरह से हैरान हो चुका था कि आखिर ये कैसे हो सकता है। वो कहता है कि आखिरकार प्राइमरी यूनिवर्स ओरिजिन की विल पावर क्या है, आखिरकार ये इन्फॉर्मेशन भी ट्रांसमिट कर सकती है। अब आपको मैं बता देता हूँ एक राज की बात की यहाँ पे असल में जो एंचेस्टर गॉड स्कूल को बनाई गई है वो सिर्फ यहाँ पे प्राइमरी यूनिवर्स ओरिजिन के विल पावर से बात करने के लिए बनाई गई है। विल पावर ही इन सबको यहाँ पे बना के रखी हुई, ये टीम बनाई हुई ताकि यूनिवर्स में कोई भी खतरा है तो इन सब के बारे में वो जाँच कर सके। और मैंने शायद इसके बारे में आपको पहले भी बता दिया है। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है डबल फेस एंचेस्टर गॉड जो कहते हैं कि जो प्राइमरी यूनिवर्स ओरिजिन की विल पावर है वो सभी यहाँ पे एक इंस्टिंक्टिव विल पावर जो कि यूनिवर्स लॉ को मिला के बनाई गई है। ये काइंडनेस और एविल को शो करती है। जैसा कि एक्सटर्नल ऑब्जेक्ट को ही देख लूँ, हमने यहाँ पे उन सबको भेजा था, जिसके बाद लूफेंग समझ ही नहीं पाता कि आखिर वो क्या है और वो उसे विश्वास नहीं होता कि आखिरकार ये कैसे हो सकता है कि प्राइमरी यूनिवर्स ओरिजिन की विल पावर आपसे बात कर सके। और वो कहते हैं क्या ये ह्यूमंस के लिए इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर वो कहते हैं कि हाँ ये है, पर तुम ऐसा सुनोगे और तुम्हें विश्वास नहीं होगा। वो कहते हैं कि ये टाइम असल में ह्यूज एक्स क्रिएटर जो कि ह्यूमन रेस से हैं उनके लिए है, उनके बारे में है। तो ये सुनकर वो पूरी तरह से हैरान हो जाता है, वो कहता है क्या आखिर वो न्यूज़ क्या है। तो यहाँ पे डबल एक्स कहते हैं, वहाँ पे डबल फेस कहते हैं कि ह्यूज एक्स एनिलेशन असल में great beings of universe ocean के द्वारा की गई है और ये एक्यूरेटली है और हो सकता है कि ये कॉन्स्पिरेसी भी हो सकती है। तो लूफेंग पूछता कि आखिर कौन हो सकता है, किसने उनको मरवाया है, आखिरकार ऐसा कैसे हो सकता है। यहाँ पे लूफेंग को तो बस यही जानना था कि आखिरकार ह्यूज एक्स को मरवाने के पीछे किसका हाथ था। अब डबल फेस कहते हैं कि यहाँ पे इस कॉन्स्पिरेसी के पीछे तीन बंदे हैं, वो सभी फर्स्ट इनकारनेशन इरा से हैं और यहाँ पे पहला ग्रेट थंडर स्टार मास्टर है, दूसरा जेंजिया एम्परर और तीसरा ड्रैगन रॉक एंचेस्ट्रल गॉड है। तो ये सुनकर लूफेंग की आंखों में पूरा गुस्सा नजर आ रहा था, ऐसा लग रहा था कि अगर वो सामने होता तो अभी कब का ही उसे मार देता। अब यहाँ पे लूफेंग उन सब के बारे में जानता, लूफेंग अपनी डिटेल इंफॉर्मेशन को निकालने लगता है। उसे पता चलता है कि ग्रेट थंडर स्टार मास्टर है, जिंजिया एम्पायर ड्रैगन रॉक एंचेस्ट्रल गॉड है, वो सभी पानी का रेस फर्स्ट इनकारनेशन इरा के थे।
जो कि यहाँ पे वो सभी एक स्पेशल लाइफ फॉर्म से मौजूद थी। वो सभी पावरफुल थे, लेकिन इतने भी ज़्यादा पावरफुल नहीं थे। थंडर स्टॉर्म रेस के एक्सट्रीमली टाइनेनिकल होते हैं, उनकी पॉपुलेशन भी कम होती है, लेकिन रेस स्ट्रॉन्ग होती है। और जिया जा एम्पायर भी वो स्पेशल लाइफ फॉर्म होती है, जिनकी fire race source life forms होती हैं, और ये ट्रिलियंस स्टार्स के अंदर बॉर्न होते हैं, और इनके पास भी अलग पावर होती है। अब इनके बारे में डिटेल में नहीं जाऊँगा। अब यहाँ पे वो सारी चीज़ें लूफेंग के माइंड में आने लगती है। लूफेंग गुस्से में कहता है ये तीनों, अब यहाँ पे वो बहुत ही गुस्सा कर रहा था। डबल एंचेस्टर कहते हैं कि यही वो तीनों थे, क्या यहाँ पे तुम प्रेशर को फील कर पा रहे हो? क्योंकि यहाँ पे देखा जाए तो तीनों बहुत ही पावरफुल है। तो लूफेंग कहता है कि चाहे वो कोई भी कोई भी हो, मैं उन सबको नहीं छोड़ूंगा, मैं जब तक उन्हें मार नहीं देता तब तक ऐसा कभी नहीं मैं उसे छोड़ने वाला हूँ। और लूफेंग यहाँ पे प्रण लेता है, प्रण तो नहीं, बस मैं ऐसे ही लाइन को ऐड कर रहा हूँ कि लूफेंग कहता है मैं उनको जरूर मारूंगा, यहाँ पे कोई भी सुप्रीम मास्टर क्यों ना आ जाए। तो यहाँ पे डबल फेस कहते हैं कि हाँ मैं जानता हूँ तुम्हारे पास बोट ऑफ म्यूजियम है और तुमने कई सारे डेंजरस रीजन्स में भी अपने आप को भेजा, तुम्हारे पास यहाँ पे कई सारे मल्टीपल बॉडीज भी हैं, लेकिन तुम्हें संभल कर रहना चाहिए। तो लूफेंग कहता है कि हाँ क्यों नहीं। तो वो कहते हैं कि जबकि यहाँ पे बहुत ही लंबा टाइम है तो ऐसे कई सारे अपॉर्चुनिटीज़ भी आने वाले हैं जहाँ पे उनमें कई सारी बातें होने लगती हैं, और यहाँ पे ये सारी बातें ऐसी बकवास हैं। अब लूफेंग खुद से बड़बड़ा कर कहता है कि यहाँ पे विल पावर आखिरकार उन तीनों को अपने से मरा हुआ क्यों देखना चाहती है, आखिर यहाँ पे क्या विल पावर जो कहती हैं उसके पीछे भी अपने अलग अलग कारण होते हैं, अपने अलग अलग रीजन होते हैं। लूफेंग इन सब के बारे में सोचने लगता है, लेकिन यहाँ पे वो ज़्यादा नहीं सोचता है। यहाँ पे लूफेंग जानता था कि टीचर ओरिजिन भी ओरिजिनल माइंड के अगेंस्ट गए थे और वो भी यहाँ पे हमेशा के लिए सप्रेस रह गई, लेकिन लूफेंग को तो यहाँ पे करना ही था। और अब फिर हमें यहाँ पे दिखाया जाता है डबल फेस कहते हैं कि मेरा जॉब था तुम्हें बताने के लिए, मैं यहाँ पे तुम्हें सिर्फ ह्यूज एक्स क्रिएटर की डेट के बारे में बता रहा हूँ, तुम्हारे ह्यूमंस को डिसाइड करना कि तुम्हें क्या करना, मैं हम सब तुमको फोर्स नहीं कर रहे। तो लूफेंग वहाँ पे कहता है कि thank you double god ancestor, मैं यहाँ पे ये सब खुद कर लूँगा। जिसके बाद वो वहाँ से निकल जाता है। हमें सीन चेंज का प्राइमर सीक्रेट रीजन का सीन दिखाया जाता है। तो यहाँ पे भी मैं डिस्कशन नहीं करूँगा, जहाँ पे वही लूफेंग अपनी सारी चीज़ें बता देता है जो कि डबल फेस एंचेस्टर गॉड से हुई होती हैं। यहाँ पे वही सारी चीज़ें बता रहा होता तो इसको मैं रिपीट नहीं करूँगा। अब यहाँ पे जैसे ही प्राइमर के सिटी लीडर को पता चलता है ना, वो बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं, वो भी वो लूफेंग से भी बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लगते हैं। मतलब कि जितना उस वक्त लूफेंग ने यहाँ पे एंगर शो किया होता है, यहाँ पे प्राइमर के सिटी उससे भी ज़्यादा गुस्सा शो करने लगते हैं, क्योंकि उनके लिए ह्यूज एक्स क्रिएटर भाई के जैसे थे, उनके लिए टीचर के भी जैसे थे, वो उनके साथ हमेशा रहे। और यहाँ पे वो पूरा ही गुस्सा होता है। यहाँ पे कहते हैं कि आखिर वो कैसे कर सकते हैं, वो कहते हैं कि ये सभी मरना डिजर्व करते हैं। तो लूफेंग कह रहा है टीचर, और यहाँ पे वो टीचर को अपने कंट्रोल करने के लिए बोलता है। जहाँ पे यहाँ पे लूफेंग कहता है टीचर आप कहिए।
जहाँ पे वो कहते हैं होंग अलायंस की पॉलिसीज़ बहुत ही अच्छे हैं, तुम्हें यहाँ पे संभल के रहना चाहिए, तुम्हें यहाँ पे अपने आप को और भी पावरफुल बनाना चाहिए। और वो, वो सारी चीज़ें बता देता है कि कैसे पर्पल मून होली लैंड ने उन सारे इनहेरिटेंस को सब तरफ यहाँ पे बांट दिया है, जिसको जानकर लूफेंग भी हैरान हो जाता है और कहता है कि आखिर कैसा। और यहाँ पे लूफेंग को फाइनली समझ में आता है कि पर्पल मून होली लैंड उनके लिए बहुत ही खतरनाक है। और लूफेंग कहता है ये तो अच्छा है, यहाँ पे मैं उनको बताऊँगा कि आखिर कैसे हो सकता है। और यहाँ पे मैं दिखाया जाता है प्राइमर के उस सिटी लीडर को जो कहते हैं कि क्या तुम्हारे पास कोई प्लान है यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर बनने का। तो लूफेंग कहता है हाँ, लेकिन वो बहुत ही डिफिकल्ट है। लूफेंग के पास अपने प्लान होते हैं कि कैसे वो अपने आप को यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर में ब्रेक थ्रू करेगा, लेकिन अभी चिंता करो उसके पास अभी इतनी पावर नहीं है, वो अभी ब्रेक थ्रू नहीं करेगा यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर में, उसके लिए बहुत ही लंबा टाइम लगने वाला है। समझ लो तो एपिसोड के मतलब सीरीज के एंड एंड तक ही वो अपने आप को इतना ब्रेक थ्रू कराता है कि वो अपनी पावर को बहुत ही बढ़ा लेता है। और दिखाया जाता है कि लूफेंग अपनी उन सारी कंप्रीहेंशन को बढ़ाने लगता है, वो इन सब के पावर को बढ़ाने लगता है। लूफेंग यहाँ पे जितना ज़्यादा सिटी माउंटेन गेस्ट के बारे में सोचने लगता है वो उतना ज़्यादा मिस्टीरियस होने लगता है, क्योंकि लूफेंग यहाँ पे अपने star tower nine volume manuals को भी यहाँ पे सोच रहा होता है कि आखिर ये कैसे हो सकता है। और यहाँ पे इन्हीं सब के बारे में सोचने लगता है। वो कहता है टीचर और जिनने में टीचर माउंटेन सिटी गोस्ट ने मेरी बहुत मदद की, अगर वो मेरी मदद मांगे तो मैं अपनी जान भी देने को तैयार हूँ। जिसके बाद लूफेंग अपने अलग अलग पाथ को फॉलो करने लगता है, वो इन सभी को करने लगता है और कहता है कि मुझे अपने इन सारे लॉज को ब्रेक करना होगा ताकि मैं अपने आप को और भी ज़्यादा पावरफुल बना सकूँ। अब यहाँ पे कई सारी चीज़ें होती हैं जो कि बकवास होती है, जो कि वही सारी चीज़ें होती प्राइमर के उस सिटी लीडर से बात कि उन्होंने ऐसा मारा। और लूफेंग यहाँ पे वो सारी न्यूज़ को भी पता चल जाता है कि कैसे वहाँ पे होली लैंड्स ने उन सब के खिलाफ यहाँ पे साजिश रची, उन सबको कल्टीवेशन रिसोर्सेज कल्टीवेशन उन सारी इनहेरिटेंस देके ताकि वो अपने आप को पावरफुल बना के ह्यूमंस को मार सके। लूफेंग जानता था उसका एक मकसद बन गया था कि उन तीनों बंदों को जिन्होंने ह्यूज एक्सकेवेटर को मारा उसको मारना और पर्पल मून होली लैंड को तबाह करना, शुरुआत से ही यही था। लेकिन अभी लूफेंग का यहाँ पे भारी था अपने आप को लेवल अप करना ताकि वो अपने आप को और भी पावरफुल बना सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और देखते हैं कि आखिरकार लूफेंग अपने आप को कैसे पावरफुल बना सकता है, लूफेंग यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर बनने के लिए क्या करता है, वो अपने कौन से रास्ते को तरीका को अपनाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।